देव जी पूर्व जन्म में तोता थे, तोता सुशील। कैसे थे तोता? एक बार देवर्षि नारद ने सोचा कि पार्वती और भोले बाबा में काफी दिन हो गए, काफी समय हो गया, लेकिन झगड़ा ना है बहु, लड़ाई। तो नारद ने सोची कि चलो झगड़ा ही हो जाए, थोड़ा झगड़ा करवाना चाहिए। और नारद की आदत थी बीड़ा बजाए कि सारे दिन नारायण नारायण करते थे। तो चले नारद जी कैलाश पर्वत पे पहुंचे। माता पार्वती ने आता हुआ देखा, नारद के लिए आसन डाल दिया, आओ नारद बैठो। नारद कहने लगे मैया, बोले नारद आज अचानक तुम्हारी फेरी लगी यहां, कारण बताइए। नारद कहने लगे मैया थोड़ी सी समस्या थी, शंका थी, वो शंका को समाधान करना चाह रहा था। तो सोचा भोले बाबा के सिवा दूसरी कोई मेरी शंका, दूसरा इंसान कोई है ही नहीं पुरुष जो मेरी शंका मिटा दे, शंका का समाधान करे। पार्वती कहने लगी ऐसी क्या बात है लला नारद, तुम बताओ, अगर तुम्हारे मन में शंका है तो हम अवश्य तुम्हारी शंका समाधान करेंगे। कहने लगी पार्वती मैं शंका का समाधान करूंगी। तो नारद कहने लगे मैया तुम नहीं कर पाओगी, क्योंकि भोले बाबा ही जानते हैं इस बात को। पार्वती कहने लगी तुम्हें नहीं मालूम भोले बाबा मैं बहुत चाहते हैं, कोई बात छुपाते तो है नहीं, अगर बाबा तुम्हारी शंका का समाधान कर देंगे तो क्या मैया नहीं कर पाएगी। भोले बाबा कहने लगे माता पार्वती से मैया तुम्हें तो भूतनाथ भोले बाबा बहुत चाहते होंगे। बोले इतना चाहते हैं लगा नारद, अगर मैं रूठ जाऊं तो भोले बाबा मनेवे में कसर ना छोड़त। हाँ अगर मैं शाम को भांग ना घोटूं तो ये मान के चलो कि तो आई बाबा खाना भी त्याग देते हैं, हम एक भी मिनट आंखों से उछल हो जाएं तो वो व्याकुल हो जाते हैं। पार्वती की सुन के नारद कहने लगे तो इसका मतलब तुम्हें ज्यादा ही चाहते हैं। बोले हाँ। तो तुम्हें कोई बात तो छुपाई नहीं होगी?
कभी नहीं।
पार्वती बोली कभी नहीं, जो बाबा जानते हैं वो मैं भी जानती हूं। नारद कहने लगे तो एक बात बता, भोले बाबा के गले में जो मुंडों का हार है ये सर किसके हैं? सर। पार्वती कहने लगी लला नारद जे ही बात ना है मुझे मालूम है, भोले बाबा ने आज दिन तक ये बात मुझे बताई नहीं। नारद कहने लगे बोलो तुम तो अभी ये कह रहे थे कि मुझे बहुत चाहते, कोई बात छुपाते ही नहीं, जब तुम्हें चाहते हैं तो तुम्हें ये बात बताई नहीं, और जब ये बात बताई नहीं तो चाहते का प्यार का करते खाक। लला नारद आज आ जाने दो भोले बाबा को, न खाना खाऊंगी न उन्हें खाने दूंगी। नारद कहने लगे ठीक है। नारद तो वहां से चले जाते हैं। भोले बाबा जब आए हैं भजन संध्या करने के बाद जब घर वापस कुटिया पर, तो पार्वती रूठी बैठी।
और एक बात ध्यान रखना कौशलेंद्र भाई, जो माताएं बहनें हैं जो सोने कहीं पे बहुत जल्दी चल जाती हैं। हाँ, धोखे से ने कोई अगर जो बहकाए वो चाहे तो बस मीठी मीठी इनसे बातें कर दे, बस ने बहकावे में हाल आ जाती। पार्वती तो रूठी बैठी, भोले बाबा आए ना कोई आओ, ना आदर ना भगत ना स्वागत ना सत्कार। भोले बाबा समझिए कि धार्मिक कार्य हुए। पार्वती पार्वती, सो पार्वती पीठ घुमाए ली, भोले बाबा की तरफ मुंह विपरीत दिशा में कर लिया। जब मुख विपरीत दिशा में कर लिया तो भोले बाबा कहने लगे, देवी क्या कोई भूल हो गई हमसे जो तुमने ना कोई आदर ना स्वागत ना सत्कार। गणेश और कार्तिकेय कहाँ है? पार्वती कहने लगी, ढूंढो जाने पीछे पीछे डोर रही मैं। हैं। भोले बाबा कहने लगे, यार तुम बातें कैसी कर रही हो देवी? पार्वती कहने लगी, बात इसलिए कर रही, तुम हमसे ये कहते थे कि हम तुम्हें बहुत चाहते हैं, बहुत प्यार करते हैं, कोई बात छुपाते नहीं, लेकिन तुमने एक बात आज दिन तक छुपाई, वो हमें बताई नहीं। भोले बाबा कहने लगे, ऐसी कौन सी बात है देवी? बोले एक बात बताओ, तुम कहते थे मैं तुम्हें बहुत चाहते हैं बहुत चाहते हैं, लेकिन तुम मुझे नहीं चाहते हो, मुझे मालूम है। अगर चाहते होते तो ये बात अब तक क्यों छुपाई? और मेरी तो आंखें जब डुकरा गए, बांग घोटत घोटत सब जो है हाथ में ठेठे परी, चूलो फूकत फूकत आंखें फूटी, लेकिन जे डोकर कड़ी खाओ मेरो कबू ना है बाबू। अब भोले बाबा सोचन लगे, हाय हमें ऐसो मालूम पड़ रहा कि ज्यादा ही मामला गड़बड़ है। क्या बात है देवी? बोले देवी बात तो ये है कि आज नारद आए और नारद ने मेरी आंखें खोली हैं, अभी तक तो मेरे नेत्र बंद थे, मैं तो ये अंधविश्वास में थी कि आप बहुत चाहते हो। क्या बात है, नारद ने क्या कह दिया? बोले नारद हमें बता के गए हैं। नारद आए तो उन्होंने ये पूछा कि भोले बाबा गले में मुंडों का हार डाल के रखते हैं, ये सर किसके हैं? भोले बाबा कहने लगे, नारद आंख ही तो खोली है लेकिन कुछ ज्यादा खोली है। हाँ माता बहनों, उसी समय पार्वती कहने लगी, न तो मैं खाऊंगी न खाने दूंगी, न बनाऊंगी न बनाने दूंगी। अब तो भोले बाबा बड़े चक्कर में पड़ गए। माताओं बाबा नारद की बात पे पार्वती जी जो है अटकर गई, कहा है कि हमें ये बताओ कि ये मुंडों का हार है, ये सर किसके हैं? भोले बाबा कहने लगे, देवी ये मुंडों के जो हार को गले में मैं डाल करके रखता हूं, ये सर जो है ये तुम्हारे हैं। हमारे? हमारे कैसे हैं? तो भोले बाबा ने समझाया, देवी तुम जब पृथ्वी पर जन्म लेती हो, मर जाती हो, फिर जन्म लेती, क्योंकि तुमने ब्रह्मा जी से वरदान मांगा था कि प्रभु मैं जब जब पृथ्वी पर अवतार धारण करूं तब तब भोले बाबा के साथ मेरी भामरे पड़े, मेरा विवाह हो, मेरी शादी हो। हमारे साथ शादी हो जाती है, तुम फिर खत्म हो जाती हो, फिर जन्म लेती हो, फिर विवाह हो जाता है, फिर खत्म हो जाती हो, तो ये सर तुम्हारे हैं। हमारे? बोले हम जन्म लेती तुम्हारे साथ शादी हो जाती मेरी और मैं खत्म हो जाती, लेकिन एक बात बताओ, हम मरते मरते हार गई, लेकिन तुम अबे जिंदा ही हो तुम, काहे ना मरे, हमें ये बात बताओ असली। भोले बाबा कहने लगे देवी तुम्हें नहीं मालूम, मुझे अमर कथा का ज्ञान है। अमर कथा क्या होती? बोले अमर कथा जो सुन लेता है वो अमर हो जाता है, अमर हो जाता है। तो अमर कथा ये सुनाएगा कौन? बोले जानता तो मैं हूं, लेकिन सुनने वाला कोई श्रोता होना चाहिए, मैं ही सुना दूंगा। भोले बाबा की तरफ देख करके पार्वती कहने लगी बाबा तो क्या मैं श्रोता नहीं हूं? भोले बाबा कहने लगे देवी जब मैं कथा सुनाता हूं ना और तुम सुनाने के काबिल होती तो ये अमर कथा मैं तुम्हें सुना देता, लेकिन तुम नहीं सुन पाओगी। क्यों? बोले जब मैं कथा सुनाता हूं तो इतना भाव विभोर हो जाता हूं, नेत्र बंद हो जाते हैं और कथा सुनाते सुनाते मुझे ये आभास नहीं रहता है, ये ज्ञान नहीं रहता है कि मैं कहां बैठा हूं, किस स्थान पर हूं, कौन है मेरे पास। शर्त एक है, कथा सुनाने के लिए मैं तैयार हूं, लेकिन तुम हुंकारा देती रहो तो मैं कथा सुना दूंगा। जब मैं कहूं ये बात पार्वती तो तुम जी स्वामी जी स्वामी जी स्वामी का हुंकारा देती रहना। पार्वती बोली स्वामी मैं सोऊंगी नहीं, मैं जागती रहूंगी, कथा सुनूंगी और जी स्वामी जी स्वामी का हुंकारा भी देती रहूंगी। उसी समय प्यारे सज्जनों जब पार्वती ने हट किया है, भोले बाबा ने तो मना किया कि देवी नहीं सुन पाओगी तुम, कथा बहुत बड़ी है, भगवान की रसमयी कथा है, इसीलिए तुम क्यों हट कर रही हो। और ये कौशलेंद्र भाई तीन हटें बहुत विलक्षण होती हैं। कौन कौन?
कौन कौन सी?
राज हट, बाल हट और त्रिया हट। राजा आज्ञा दे दे के इसे फांसी लगेगी तो उसे कोई नहीं बचा सकता है। जैसे कि अभी मोदी जी ने कही कि चालान अब बढ़ जाए वो चाहिए तो बढ़िए, सौ की जगह पे एक हजार लगने लगे हैं। राजा अगर आदेश करते कैसे फांसी लगेगी तो उसे कोई नहीं बचा सकता।
आहा।
और बालक रूठ जाए, घर में बच्चा हट कर जाए कि मुझे एक पैर की चिड़िया चाहिए, तो कुरावली जाओ कहूँ दुकान खिलौना वाली दुकान पे प्लास्टिक की ले को एक पैर तोड़ो तब लाओ तब माने को। और अगर श्रीमती जी रूठ जाए कि ना भतीजे की शादी है, छप्पन सौ की नेट की साड़ी चाहिए तो चाहिए, तो चाहे गेहूं बेचो, गल्ला बेचो, भूसा बेचो, चाहे बकरिया बेचो, चाहे भैंसिया बेचो, लेकिन इनकी मानो।
आहा। हाँ। चाहे टेक हाँ, चाहे ट्रैक्टर बेचो, चाहे
और ना मानोगे ना तो शाम को बनाएंगी, ना बनाने देगी, ना खाऊं खाऊंगी, ना मैं खाने दूंगी। ये इनकी जो है दाव है। नहीं तो मैं के रूठ के चली जाऊंगी, मैं बलम लौट के नहीं आऊंगी। प्यारे सज्जनों हट किया है पार्वती ने तो भोले बाबा ने कहा है देवी चिंता मत करो। उसी समय पार्वती जी को साथ में लिया और भगवान भूतनाथ भोले बाबा चले हैं कहां?
अमरनाथ उत्तराखंड।
उत्तराखंड की तरफ।